आप सभी का मेरे सातवें ब्लॉक में स्वागत है।
प्याज के खेत में हम मादा खींचे थे, उसमें आज रोटावेटर चला रहे हैं। रोटावेटर चलाने से क्या है, बेड चौड़ा हो जाएगा और मिट्टी भुरभुरी हो जाएगी। इसको और चौड़ा करेंगे, एक बार और रोटावेटर मारेंगे खाद डाल के। अभी फ़िलहाल पहली बार रोटावेटर ऊपर मादे में मार रहे हैं, जिससे बेड हमारा बढ़िया चौड़ा हो जाएगा और प्याज की पौधे की संख्या ज़्यादा आएगी।
इस बेड को बनाने से पहले हम इसमें बेसल खाद और गोबर खाद मिलाकर अच्छे से दो बार रोटावेटर मारे हैं और मिट्टी भुरभुरा कर लिए हैं। उसके बाद इसमें हम ड्रिप लाइन लगाए हैं।
हमारे प्याज खेत के प्याज लगाने का तैयारी पूरा लगभग हो गया है। ये ड्रिप पाइप लग गया डबल लाइन। साइड में ये बांस की खूंटी डाल दिए हैं, जिससे ड्रिप इधर उधर ना जाए और आखिरी में भी खूंटी लगा हुआ है। ये आठ फीट में इस बार लगाना है, इसमें mulching sheet भी लगेगा। पूरी तैयारी हो गई है। पानी डालने के बाद इसमें हम नर्सरी से प्याज की नर्सरी लाकर रोपाई करेंगे।
हम इसमें डबल ड्रिप इसलिए लगाए हैं कि आगे पानी चलाने में हमको इसमें सहायता हो और डबल ड्रिप में पानी बराबर हर पौधे को मिले। ये हम इसमें जब शुरू में लगाते हैं तो पानी अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है तो इसको हम स्प्रिंकलर के सहायता से अच्छे से मादे में नमी बना लेते हैं।
प्याज लगाने के लिए हम यहाँ पे mulching sheet को लगा रहे हैं। mulching sheet लगाने से ये फ़ायदा है कि इसमें नमी बने रहेगी और खरपतवार जो उगते हैं उससे हमको निदान मिलेगा। छोटी छोटी इसमें छेद है, नीचे ब्लैक ऊपर सिल्वर। लाइन ड्रिप लगाए हुए हैं, उसके ऊपर हम mulching पेपर बिछा रहे हैं।
ये हम मल्च झिल्ली के हर एक छेद में एक पौधा लगा रहे हैं। हमारा mulching sheet की चौड़ाई चार फीट है, लेकिन हम मादा बनाए थे आठ फीट में, तो थोड़ा से mulching sheet की चौड़ाई कम हो गई है, तो बाजू वाली जगह ख़राब ना हो इसलिए हम थोड़े किनारे किनारे में भी लगवा दे रहे हैं। mulching लगाने से हमको एक और फ़ायदा होता है, इसमें सॉइल मॉइस्चर बहुत लंबे समय तक बने रहती है और पानी की कम आवश्यकता पड़ती है। ये हमारा प्याज खेत है, इसमें सभी खेत में प्याज लगाना और हम आज शुरुआत किए हैं, देखते हैं कब तक लगता है। ये mulching sheet बिछाने का भी काम चल ही रहा है, साथ ही साथ हम थोड़ा सा नमी कर दिए हैं पानी स्प्रिंकलर के द्वारा। उसके बाद इसके ऊपर mulching sheet को बिछा रहे हैं। इस mulching sheet में जो होल है वो चार इंच की दूरी में है और जो सीट की चौड़ाई है वो पूरे चार फीट की है। मतलब होल टू होल स्क्वायर में भी लेंगे तो चार इंच की दूरी पे एक प्याज हमारा आएगा और सीट की चौड़ाई है चार फीट, मतलब दस होल एक चार फीट चौड़ा mulching sheet में हमें मिलेगा, उसमें हम प्याज लगाएंगे तो सभी प्याज को बराबर दूरी मिलती है।
ये हमारे दूसरे खेत में जो पाइप लाइन हुआ था, ड्रिप पाइप लाइन, उसमें जो सब लाइन होता है उसमें लेटरल पाइप लगाया जाता है। तो लेटरल पाइप के नीचे ग्रोमेट लगा हुआ था और एक टेकअप लगा हुआ। तो ग्रोमेट खा बहुत दिनों से, कम से कम ये पाइपलाइन पंद्रह से सोलह साल पुराना है, तो उसका कहीं कहीं रबड़ लीक होता है, जिससे क्या होता है कि पानी जब चालू करते हैं तो बाहर खेत में लीक होता है। उसको आज हम बनाने के लिए ये छोटा सा गड्ढा किए हैं और गड्ढा के अंदर उसमें घुस के इस प्रकार से टेकअप और ग्रोमेट लगा दिया गया है। इसको लगाने में तो बहुत ही कड़ी मेहनत करना पड़ता है, उसको केवल लगाने वाला ही जान सकता है। आज प्याज इतना ही लग पाया। mulching sheet हमारा थोड़ा छोटा हो गया क्योंकि हम आठ फीट का मादा बना दिए थे, तो जो साइड वाला जगह है वो ख़राब ना जाए इसलिए हम उसमें भी लगवा दिए हैं। जब वीड इसमें जब आएगा तो देखते हैं इसका वीडी साइड आता है, उसको वीडी साइड को मार के हम कंट्रोल कर लेंगे। बाकी जो mulching हुआ है उसमें वीड तो नहीं आएगा। तो आज के ब्लॉग में बस इतना ही, मिलते हैं अगले ब्लॉग में। Thank you, धन्यवाद।